कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं बात अपने देश की। दोस्तों, बात अपने देश की इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो भी चर्चा होती है उसका सीधा सरोकार, सीधा संबंध हमारे देश से है। चाहे देश की अच्छाई हो, चाहे देश की बुराई हो, चाहे देश की नीतियां हो, चाहे देश का समुदाय हो, चाहे देश का धर्म हो और चाहे देश की बात हो, चाहे देश का स्वास्थ्य हो और चाहे देश का आर्थिक बात हो। पर इस समय हमारे पास और हमारे सामने जो सबसे बड़ा मुद्दा सामने है वो है ओमिक्रॉन। दोस्तों, ओमिक्रॉन जो कि कोरोना का नया वेरिएंट है, अफ्रीका से इसकी शुरुआत हुई। 19 नवंबर से अफ्रीका की शुरुआत हुई। अफ्रीका में इसका पहला केस आया। उसके बाद धीरे धीरे ये बढ़ता गया, 4 से 15, 15 से 16, 16 से 18, 18 से 30, 30 से 38, 38 से 70 और लगभग लगभग ये इस समय पूरे विश्व में लगभग लगभग 92 देशों में फैल चुका है। और चूंकि विश्व में 92 देशों में फैला है तो हमारा भारत भी इससे अछूता नहीं रह सका। बहुत बड़ा देश है, आबादी बड़ी है, आवागमन भी होता है, आयात भी है, निर्यात भी है, लोगों का आना भी है, जाना भी है, तो हम भी इससे बच के नहीं रह पाए। और इस समय देश में 200 से ज़्यादा मामले ओमिक्रॉन के हैं और हर बार की तरह महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा मामले, 54 मामले से ज़्यादा महाराष्ट्र में है, अन्य राज्यों में ही है, दर्जन भर राज्यों में, में इस समय ओमिक्रॉन फैल चुका है। जो डब्ल्यू एच ओ का गाइडलाइंस है, जो नीति है, जो रिसर्च हुआ है, उसके मुताबिक ओमिक्रॉन लगभग लगभग 7 गुना डेल्टा वेरिएंट, डेल्टा वेरिएंट वो वेरिएंट है जिससे पिछली बार यानी जो दूसरी लहर आई थी उसमें तबाही फैली थी और बड़ी संख्या में लोगों की जान चली गई थी। उस वेरिएंट से ये वेरिएंट 7 गुना ज़्यादा तेज है। कैसे तेज है? अमेरिका की बात करें तो 3% जो आबादी है उनको कोरोना हुआ यानी ओमिक्रॉन हुआ। उसके बाद हफ्ते भर के अंदर वो वेरिएंट 3 से 27% हो गया और अगले हफ्ते में यानी 7 दिन बाद और 7 दिन बाद अगले हफ्ते में वो वेरिएंट वो लगभग लगभग 73% लोगों यानी 73% लोगों को वो वेरिएंट हो गया। लगातार हजारों की संख्या मरीज आ रहे हैं। ब्रिटेन हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे यूरोपीय देश हो, आयरलैंड में तो लॉकडाउन भी लगा दिया गया है। रात को 8 बजे के बाद वहां पर नाइट कर्फ्यू लागू है, जारी कर दिया गया है। फ्रांस में भी तमाम गाइडलाइंस बता दी गई हैं और लोग उनका पालन कर रहे हैं। पर अगर हम वही भारत की बात करें तो गाइडलाइंस केवल केवल अभी कागजों में ही है।
कागजों में इसलिए कहूंगा क्योंकि कागज में बनाना आसान होता है, उसका क्रियान्वयन धरातल में जमीन पे करना बहुत कठिन काम होता है, बहुत अलग ही काम है। कि जिस तरह से हम देख रहे हैं देश में रैलियां हो रही हैं, देश में सभाएं हो रही हैं, कोई रोकथाम नहीं है, कोई सोच नहीं है। कहा जा रहा लगातार कि आबादी वाले, भीड़ वाले इलाके में नहीं जाना है, पर लोग जा रहे हैं, कोई रोक टोक नहीं है, कोई गाइडलाइंस नहीं है। और इसका खामियाजा आने वाले समय में हो सकता है कि भारत के यानी हम लोगों को भी भुगतना पड़े, जैसा कि पिछली बार कोरोना के डेल्टा वेरिएंट के समय हुआ था। बड़ी संख्या में लोग मारे गए थे, मौत हुई थी। भुगता किसने था? आम जनता ने। पर आम जनता को भी ये समझना पड़ेगा कि अगर गवर्नमेंट गाइडलाइंस बना रही है, अगर वो क्रियान्वयन नहीं करा पा रही है सख्ती से, तो हमको पालन करना पड़ेगा, हमको सैनिटाइज सैनिटाइजर का उपयोग करना पड़ेगा, हमको मास्क उपयोग करना पड़ेगा। अगर हम गाइडलाइंस की बात करें तो विदेशों में गाइडलाइंस हमसे ज़्यादा बेहतर तरह पालन होती है, क्योंकि वहाँ पर जो भी रूल्स हैं, नियम कानून हैं, वो इतने बेहतर तरीके से पालन कराए जाते हैं। वो व्यवस्था, वो क्रियान्वयन हमारे देश में अभी फ़िलहाल नहीं है। <coughs> हाँ, पैनिक जब स्थिति हो जाती है तब आदमी मजबूर हो जाता है, बाहर ना निकलता है, नहीं जाता है, मिलता नहीं है, हाथ नहीं मिलाता, दूरी बनाता है, मास्क लगाएगा, सैनिटाइजर लगाएगा, हो सकता है घर पहुंच में लोगों से आइसोलेट भी रहे, लोगों से अलग रहे, जो कामकाजी लोग हैं। पर इस समय जब कोरोना फैल रहा है, ओमिक्रॉन के लगातार मामले बढ़ रहे हैं, तो इस समय ये स्थिति है कि लोग अपनी बात को नहीं मान रहे हैं, गाइडलाइंस को नहीं मान रहे हैं। सरकार भी गाइडलाइंस बना रही है, पर पालन कहाँ हो रहा है? दिल्ली में लगातार हालत चिंताजनक हो रही है, महाराष्ट्र में भी यही हालत है, उत्तर प्रदेश में भी मामले आने शुरू हो गए हैं। और उत्तर प्रदेश आबादी के हिसाब से बहुत बड़ा राज्य है। सबसे ज़्यादा अगर कोरोना को, डेल्टा वेरिएंट को रोकने का प्रयास उत्तर प्रदेश में किया गया तो मौतें भी काफ़ी बड़ी संख्या में हुई थी। पर सबसे बड़ी बात है कि इन चीज़ों से हम सबक कब लेंगे? कोई जानकारी नहीं है कि रैलियां चल रही हैं, आम सभाएं चल रही हैं, यात्राएं चल रही हैं, लाखों की संख्या में लोग एकत्र हो रहे हैं, पर किसी भी आदमी को यह नहीं पता है कि कोरोना की जो तीसरा लहर है, ओमिक्रॉन जो नया वेरिएंट है, वो भारत में भी आ चुका है, उसके संक्रमण भी फैल रहा है और डेल्टा वेरिएंट से सात गुना ज़्यादा तेजी से, यानी हफ्ते भर में मामले दुगने से तिगुने हो रहे हैं। और अमेरिका में तो मामले नौ गुने हुए, यानी तीन तीन फीसदी से सत्ताईस फीसदी हुआ और सत्ताईस फीसदी से सीधे तिहत्तर फीसदी हो गया।
पर इस तरफ सोचेगा कौन? कोई नहीं सोचना चाहता, ना कोई बताना चाहता है। जनता जनार्दन अपने आप में बिजी है और जो सरकारी पक्ष है वो अपनी मशीनरी में बिजी है और जो राजनीतिक दल है उनको केवल चुनाव नजर आता है कि चुनाव कैसे होना है, चुनाव कैसे कराना है, जनता को अपने पक्ष में कैसे करना है, किस वोट बैंक के लिए क्या करना है, कौन सी नीति लानी, कौन सा उपहार देना, कौन सी सौगात देनी है, क्या व्यवस्था करनी है। ये व्यवस्था अभी फिलहाल राजनीतिक मामलों में चर्चा में चल रही है कि किस तरह से हमको ये व्यवस्था करनी है। पर ये व्यवस्था के बीच आम जिंदगी का क्या, उस आम जिंदगी के लिए, उस जनता की जिंदगी के लिए, उन आम लोगों के जीवन के लिए कोई सोचना नहीं चाहता। ये बहुत पुरानी कहावत है कि precaution is better than treatment, यानी रोकथाम उपचार से बेहतर है। अगर हम किसी बीमारी को रोक लेते हैं तो वो उपचार से बेहतर होता है। पर यहां पर ना रोकथाम है, उपचार तो फिर जो होगा वो देखा ही जाएगा। पिछली बार सबने देखा है क्या स्थिति रही है। आंकड़े आपने अगर पिछले कोरोना की लहर के देखे हो तो विदेशों में क्या स्थिति रही थी, जिनकी स्वास्थ्य व्यवस्था हमसे कहीं ज्यादा बेहतर है, वहां पर भी कितनी बड़ी संख्या में मौतें हुई थी। और हमारी स्वास्थ्य व्यवस्था की तो आपको पता ही है, कोई जग जाहिर है, कोई अलग से हमको बताना नहीं है, सबको जानकारी है कि कैसी स्वास्थ्य व्यवस्था है, कैसे हमारे पास ढांचा है, कैसे आधारभूत स्तंभ है, कैसे लोग हैं, कैसी गतिविधियां हैं, सबको पता है। और कैसा इस कोरोना के समय लोग फायदा उठाते हैं, दवाइयों की तस्करी होती है, कालाबाजारी होती है, इंजेक्शन की कालाबाजारी होती है, यहां तक कि नकली इंजेक्शन भी बेच दिए जाते हैं, गिरोह पकड़े जाते बाद में। और जो सामान जो पांच सौ रुपए का था वो सामान दो दो हजार रुपए का बिका है, चाहे वो मशीनरी संबंधित हो, चाहे मेडिसिन संबंधित हो, चाहे स्वास्थ्य संबंधित हो और चाहे वो खाने से संबंधित हो। सबको पता है कि सब्जियों की क्या रेट बढ़े, दालों के क्या रेट बढ़े, खट्टे फलों के क्या रेट बढ़े, सबको पता है। किसी को ऐसा कोई नहीं है जिसको ये ना पता हो कि इस महामारी में भी लोगों ने अवसर का लाभ उठाया। सरकार बोलती है कि अवसर में आगे बढ़े, इंडस्ट्रियां खुली, तमाम चीजें हुई, लोगों ने अपने अपने काम धंधे को नए सिरे से करना किया, पर इन अवसरों में लोगों ने अपनी कालाबाजारी को भी मजबूत किया। उन लोगों ने अपने आप को खूब पैसा कमाया, चीजें बड़ा बड़ा के तीन दुगने दामों पर बेची गई। और वो लेने वाला कौन था? कस्टमर, यानी जो कस्टमरता है और यानी कि हमारी जनता, जो आम जनता है, वो उन सामानों को, उन चीज़ों को लेने के लिए मजबूर थी, क्योंकि विकल्प कोई नहीं था।
क्योंकि गाइडलाइंस बनाने वाले स्वयं संघर्ष कर रहे थे। सबको पता है कि कहाँ सत्ता थी, कहाँ विपक्ष था, सबको पता है, कोई बात छिपी नहीं है। हालांकि सरकारों ने अपनी अपनी व्यवस्थाएं की, मेहनत की, प्रयास किए। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी स्वयं कोरोना संक्रमित होने के बावजूद लगातार मोर्चे पर डटे रहे। ट्रिपल टी की घोषणा की, ट्रेसिंग, टेस्टिंग, ट्रीटमेंट। उसके बाद लगातार वो अपने लोगों के साथ नीतियां बनाते रहे, रणनीति बनाई और कुछ हद तक, बहुत हद तक इस चीज़ को उन्होंने रोका। पर तब तक कुछ चीज़ें हाथ से निकल चुकी थी। ये कुछ चीज़ें ऐसी थी जिन पर समीक्षा नहीं हो पाई थी, कुछ चीज़ें ऐसी थी जहां पर हमारा नियंत्रण नहीं था, चाहे वो प्राइवेट अस्पताल हो, जहां पर लोगों को लूटा गया, पैसा लिया गया और उनके जो मरीज थे उनकी जान भी नहीं बचाई गई, क्योंकि उनके पास संसाधन ही नहीं थे। कोरोना की दवाई अगर बनी होती तो इन लोगों की मौत ही नहीं होती। केवल केवल एक एक व्यवस्थित उपचार की बात की गई थी, पर प्राइवेट अस्पतालों में केवल केवल मरीजों की जान से खिलवाड़ हुआ और जिसके नतीजे सामने आए तो फिर ये मान लीजिए कि इंसान जो था उसकी रूह तक कांप गई, क्योंकि शायद ही कोई ऐसा होगा जिसने किसी अपने को ना खोया हो। ये दर्द, ये भावना, ये सहानुभूति, ये दया हर उस आदमी के मन में है जिसने कोरोना की दूसरी लहर का सामना किया है। हर जनता के हर नुमाइंदे को इस बात का एहसास है कि किस तरह हमने अपने लोगों को बचाया है और कितनी ऊपर वाले की हम पर दया रही होगी कि आज हम इस महामारी को झेल के जिंदा हैं। पर उसके बावजूद भी हम सबक नहीं ले रहे हैं। ओमिक्रॉन को देखते हुए कि अब हमको कुछ विचार करना होगा, हमको कुछ चीज़ें ऐसी बनानी होगी, हमको ऐसी गाइडलाइंस को फॉलो करना होगा कि हम दोबारा इस बीमारी की जद में ना आए, दोबारा हमारे अपने लोग ना जाएं, दोबारा हमारे देश में मौतें ना हों, दोबारा लोग अपनों को ना खोएं, दोबारा उस चीज का हमको सामना ना करना पड़े जिसके कारण कितने बच्चे अनाथ हो गए, कितने परिवार अनाथ हो गए, वो कैसे अपना भरण पोषण करेंगे किसी को नहीं पता। केवल मुआवजा से मरहम नहीं लगता है, मुआवजा से केवल उस समय के लिए थोड़ी सी राहत मिलती है, पर जो संघर्ष पूरी जिंदगी अनाथ परिवारों के साथ होता है वो वो जानते हैं या उनके परिवार का जो मुखिया है जो फिलहाल उनको चला रहा होता है वो जानते हैं कि जो चला गया उसको क्या पता कि आज हमारा परिवार किस स्थिति में गुजर बसर कर रहा है, बच्चे पढ़ पा रहे हैं कि नहीं पढ़ पा रहे हैं, क्या भोजन व्यवस्था है, किसी को नहीं पता कि वो जा चुका होता है।
क्योंकि उसने वो गलती की होती है जो आज हम करते जा रहे हैं। जद में आए, इलाज नहीं हुआ, चले गए। पर अब तो समय है कि हमको अपने आप को एक बेहतर कल के लिए तैयार करना होगा। वैक्सीनेशन सरकार लगातार कर रही है, अभियान चला रही है, पर उस वैक्सीनेशन में भी वो रुचि नहीं दिखाई गई जो रुचि दिखाई जानी चाहिए थी। हमको आगे बढ़कर वैक्सीनेशन कराना चाहिए, जिससे कि अगर फर्स्ट और सेकंड डोज लग जाएगी तो कुछ आंकड़े डब्ल्यू एच ओ के और तमाम स्टडी के ये आए हैं कि अगर आपकी दो, आपको डोज लगी है तो कुछ हद तक इस जो नया जो वेरिएंट है कोरोना का ओमिक्रॉन, इसका आप पर असर कम पड़ेगा। शायद आप लड़ भी सकते हो, शायद बच भी जाएंगे, पर जिनको वैक्सीनेशन नहीं हुआ है उनके चांसेस सबसे ज़्यादा है कि इस बीमारी से संक्रमित होंगे। और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये रिपोर्ट बोल रही है डब्ल्यू एच ओ की, वो तमाम ऐसे शोध अनुसंधान केंद्र की जो लगातार इस कोरोना के नए वेरिएंट पर रिसर्च कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं कि वेरिएंट क्या है। और सबसे बड़ी ताज्जुब की और शंका की बात यह है और सबसे बड़ा डर की बात यह है कि इस जो वेरिएंट है ओमिक्रॉन, इसके लक्षण कोरोना के लक्षण से बिल्कुल भिन्न है। ना जुकाम होता है, ना सरदर्द होता है, ना बुखार आता है, ना खांसी आती है, ना ही आपकी स्वाद और सूंघने की शक्ति जाती है। केवल मांसपेशियों में दर्द और थकावट होती है और ये बीमारी से आप संक्रमित हो जाते हैं और धीरे धीरे आपके पूरे लंग्स को ये कवर कर लेता है और आखिरी में आदमी की मौत हो जाती है। इसलिए आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आप ओमिक्रॉन से कब संक्रमित हो गए। तो इसलिए हमको सबसे पहले इस बीमारी के प्रति अपने आप को बचाना है। जब तक हम इस बीमारी के प्रति अपने आप को नहीं बचाएंगे तब तक हम अपने और अपने लोगों का ख्याल कैसे रखेंगे? क्योंकि अगर आपने अपने आप को बचा लिया तो समझो आपने अपने परिवार को बचा लिया, क्योंकि क्योंकि परिवार अमूमन घर पर रहता है और अगर सरकार कोई बड़े कदम उठाती भी है तो कम से कम आपका परिवार सुरक्षित रहेगा। पर आपको तो काम करने जाना पड़ेगा, क्योंकि आप कामकाजी, आपका परिवार आपके काम से चलता है, आपकी जो आपकी तनख्वाह है, जो आपकी जीविका है का साधन उसके आधारित है। आपको जाना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। पर अगर आप खुद को बचा लेंगे तो मान लीजिए आप खुद को बचाएंगे बचाएंगे, साथ ही साथ अपने परिवार को भी बचाएंगे। पर इस तरफ ध्यान किसका है? किसी का नहीं है। लोग कहते हैं कि भय, अगर भय होता है तो डर होता है। तो भय किस प्रकार का भय चाहिए? क्या आपको वही आंकड़े याद दिलाए जाएं? क्या आपको वही चीजें याद दिलाई जाए जो पिछले कोरोना में हुई थी? क्या आपको वही चीज बताई जाएगी कि पिछली कोरोना में कितनी मौतें हुई थी देश में हमारे? सबको पता है।
आप सोचते हैं कि क्या फिर से लॉकडाउन लगाया जाए? क्या आपकी ये मांग है? या आपकी ये मांग है कि सरकार कुछ ऐसे नियम कायदे टाइट करे, इतनी कठिन नीति बनाए कि आपको वो पालन करना में बहुत तकलीफ हो, बहुत संघर्ष करना पड़े और बहुत असुविधा हो। पर अगर हम इन चीज़ों को कमतर आंकेंगे, अगर हम कड़े कदम नहीं उठाएंगे या अपने आप को भीड़ भाड़ वाली जगह में जाने से नहीं रोकेंगे, तो यह मान लीजिए कि आप इस तरह के नियमों के लिए तैयार रहें। और उसके बाद जो बीमारी लगातार फैल रही है, मैंने आपको बताया कि डेल्टा वेरिएंट से सात गुना ज़्यादा तेज है, उससे ते, तेज़ी से संक्रमित हो रहा है, फैल रहा है। उन्नीस नवंबर से उन्नीस दिसंबर आते आते तक जो एक देश में था वो एक देश से फैलते फैलते आज लगभग लगभग बानवे देशों में फैल चुका है। तो इसकी आप तीव्रता का अंदाज़ा लगाइए कि कितनी तीव्रता से ये कोरोना का नया वेरिएंट यानी ओमिक्रॉन फैल रहा है। रिसर्च चल रही है, तमाम जानकारी जुटाई जा रही है, दवाई का पर शोध किया जा रहा है, पर सबसे बड़ी बात है अभी शोध आते आते, दवाई आते आते, अनुसंधान का निष्कर्ष आते आते बहुत समय लगेगा और तब तक हम अगर नहीं संभले तो इस बीमारी की जद में होंगे और हम अपनों को खोने की स्थिति में आ चुके होंगे, जैसा कि हमने पिछली बार भी देखा था। पिछली बार मार्च तक जब होली थी तब सब कुछ सही था और जैसे ही उसमें बात स्थिति बहुत खराब हुई तब हम लोग मजबूरन अपने घर में गए। न उसके पहले कोई मास्क नहीं, कोई सैनिटाइजर नहीं, कोई दूरी नहीं बना रहे थे, कोई कोई बात ऐसी नहीं हो रही थी जिसका हम लगे कि हाँ हम लोग उसका पालन कर रहे हैं। आराम से भीड़ भाड़ वाली जगह पे जा रहे थे, कोई हमारे अंदर रोक टोक नहीं थी। हम भूल चुके थे कि पहली महामारी में क्या हुआ, पर पहली महामारी में कुछ ऐसा हुआ ही नहीं था जिसको हम याद रखते। पर दूसरी महामारी ने हमको वो सबक दिया जो इस महामारी में हमको देखना पड़ेगा, हमको याद करना पड़ेगा। उस दूसरी महामारी में जब लाखों लोगों ने अपनी जान गंवाई, उस सबक को हमको याद करना पड़ेगा। वो सबक हम कब याद करेंगे? जब ये स्थिति और गंभीर हो जाएगी। कब हम उस चीज के लिए जाएंगे? और कब, मेरा प्रश्न सरकार से है, कब सरकार जागेगी कि कब इन सभाओं, रैलियों पे और यात्राओं पे रोक लगेगी? कब हम बताएंगे कि हम फिर कोरोना की जद में आ रहे हैं? कब हम बताएंगे कि कोरोना में देश के मामले, देश में कोरोना के मामले दो सौ ज्यादा हो चुके हैं? कब ये समझेंगे कि हमारी स्वास्थ्य व्यवस्था उत, उतनी उन्नत नहीं है जितनी कि अन्य देशों की है? कब हम समीक्षा करेंगे स्वास्थ्य सेवाओं की कि कितने ऑक्सीजन प्लांट लगे हैं, कितने चल रहे हैं, कितने सेमी स्किल्ड लोग उसको चला रहे हैं, कितने आईसीयू है, कितने वेंटिलेटर है, कुछ नहीं पता। ओमिक्रॉन के मामले लगातार बढ़ रहे हैं मामले, कोई नहीं सोचना चाहता है कि किस तरह से मामले बढ़ रहे हैं। कई राज्यों में फैल चुका है।
लगभग लगभग दर्जन भर राज्य इसकी चपेट में आ चुके हैं और हमारा प्रदेश यानी उत्तर प्रदेश भी इसकी जद में है। कोविड गाइडलाइंस का कोई पालन नहीं होता, कोई पालन नहीं हो रहा है। लगातार ये देखा जा रहा है कि गाइडलाइंस बनती है और केवल केवल उनका मखौल बनाया जाता है। मैं आपको बता दूं, विश्व के कई देशों में इस समय हालात चिंताजनक है। वहां पर हजारों की संख्या में ओमिक्रॉन के मरीज मिल रहे हैं और मौत भी होना शुरू हो गई है। पर सरकार को इस दिशा में कदम उठाने होंगे। जब तक सदा सरकार इस दिशा में कदम नहीं उठाएगी तब तक ये मान लीजिए कि हम फिर तीसरी लहर की जद में आने वाले हैं। साथ ही साथ हमको और सरकार को स्वास्थ्य सेवाओं की भी समीक्षा करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर हम समीक्षा नहीं करेंगे तो हम कैसे मान सकेंगे कि हमारी तैयारी कैसी है। जब कोरोना के बाद दूसरी लहर खत्म हुई थी तब तमाम वादे किए जा रहे थे कि ऑक्सीजन प्लांट लग रहे हैं, हालांकि अभी लगाए जा रहे हैं, मैं ये नहीं कहूँगा कि ऑक्सीजन प्लांट नहीं लगाए जा रहे हैं, पर जो युद्ध स्तर पे हमारी रणनीति चल रही थी, जैसे हम लोग लगातार युद्ध स्तर पे काम कर रहे थे, वो युद्ध स्तर अब इस समय चुनावी स्तर बदल चुका है। काम हो रहा है पर वो तीव्रता कहीं ना कहीं मंद पड़ गई है, क्योंकि जनता जनार्दन इस समय चुनाव में व्यस्त है, रैलियों में व्यस्त है, जनसभाओं में व्यस्त है, यात्राओं में व्यस्त है, और जब जनता जनार्दन ही व्यस्त नजर आ रही है तो फिर हमारे देश के जो राजनेता है, जो हमारे देश के जनप्रतिनिधि हैं, वो क्यों पीछे रहेंगे? उनको तो वो अपने आप को प्रोटोकॉल को मजबूत किए रहे हैं, सारी व्यवस्था है, पैसे धन से मजबूत है और तमाम सुख सुविधाएं उनको मिल जाती हैं, और जहां तक देखा जाता है आप अपने आप अपने आप को बचा भी सकते हैं। पर सबसे बड़ी बात यह है कि हम इस तरफ कब ध्यान देंगे। दोस्तों, ओमिक्रॉन कोई ऐसी बीमारी नहीं है जो त्वरित रूप से उपस्थित हुई है। कोरोना की पहला अल्फा वेरिएंट, दूसरी महामारी डेल्टा वेरिएंट और अब तीसरी महामारी ओमिक्रॉन। शुरुआत हुई एक देश, दो देश, तीन देश और बढ़ते बढ़ते अब लगभग लगभग विश्व के बानवे बानवे देशों में है और भारत में भी आ चुकी है। दो सौ ज़्यादा मरीज मिल चुके हैं जिनकी जीनोम सीक्वेंसिंग हो चुकी है और बता चुके हैं कि इनको ओमिक्रॉन है। इसका साफ साफ अर्थ है। और जिस तरह से इसके मामले हफ्ते दर हफ्ते नौ गुना, सात गुना या तेजी से बढ़ रहे हैं, ये बहुत बड़ी चिंता का विषय है। और साथ ही साथ मैं आपको एक बात और बता दूं कि अभी हाल में जानकारी मिली है कि लोकसभा के एक सांसद हैं, जो कि अमरोहा सांसद हैं, कुंवर दानिश, जो कि बहुजन समाज पार्टी के सांसद हैं, उन्होंने खुद पुष्टि की है कि मैं सदन की कार्रवाई में था और मुझे कोरोना का संक्रमण की पुष्टि हुई है। तो सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने ये बताया, जैसा कि पूर्व के जो नेता थे जो जिनको संक्रमण हुआ था उन्होंने बताया था, ये बताया है पर जो उनके साथ थे लगातार सदन की कार्रवाई में, सदन के सत्र में भाग ले रहे थे, तो उन सारे लोगों को अपनी जांच करानी होगी और अपने आप को आइसोलेट भी करना होगा अगर कोई लक्षण आते हैं, और उन सबके सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजना होगा कि अगर कोई ओमिक्रॉन से संपर्क में आया है या ओमिक्रॉन से संक्रमित हुआ है तो ये हमारे लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि ये वही प्रतिनिधि हैं जो सत्र के अलावा सबसे ज़्यादा जो उनकी गतिविधि होती है, सक्रियता होती है, वो आम जनता के बीच होती है, आम जनता से मिलते रहते हैं, आम जनता के बीच में रहते हैं। इसलिए अगर ये संक्रमित हुए और ये अगर आइसोलेट नहीं हुए, इन्होंने अपना प्रोटोकॉल नहीं रखा, इन्होंने आइसोलेशन में नहीं गए, तो ये आने वाले दिनों में जनता के बीच अगर जाएंगे तो ये नुकसान का कारण बनेंगे और जनता के बीच जाकर संक्रमण को फैलाएंगे। खैर, वो राजनेता है, बड़ी पदवी है, बड़ा पद है, तो निश्चित रूप से उनकी जांच भी होगी, सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जाना जाएगा, सारी बातें बताई जाएंगी और अगर होगा तो आइसोलेट भी हो जाएंगे। जैसे कि पहले भी दूसरी जो लहर आई थी उसमें भी राजनेता आइसोलेट हो गए थे। उन्होंने बताया कि जो लोग भी हमारे संपर्क में आए हैं वो लोग अपनी अपनी जांच करा लें और एहतियातन आइसोलेट हो जाए। अच्छी बात है, बहुत सही समय पर सही निर्देश वो देते हैं अपने ट्विटर के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, और लोगों को बता देते हैं कि हम कोरोना संक्रमित हुए हैं और अपनी अपनी जांच करा लें और हमसे जो लोग हमारे संपर्क में आए हैं वो दूरियां बना के रखें और आइसोलेट और अपनी जांच जरूर करा लें। तो ये निर्णय होता है, ये बात होती सही है, पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि हम ऐसी पृष्ठभूमि क्यों तैयार कर रहे हैं कि हम इस बीमारी की जद में आएँ। मैं लगातार मैं इस, इस बात को कह रहा हूं कि जो हमारे देश में सत्ता से संबंधित, चुनाव से संबंधित गतिविधियां चल रही हैं, उनके लिए कोई गाइडलाइंस क्यों नहीं बनाई जा रही है? क्या हम चुनाव सोशल मीडिया पर नहीं कर सकते हैं? क्या आप अपनी बातें सोशल मीडिया के माध्यम से नहीं बता सकते हैं? क्या हम बातें अपने मन की बात करके नहीं कर सकते हैं? क्या हम लोगों को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संबोधित नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं। जरूरी क्या है कि लोगों की भीड़ जुटाएं। चुनाव है, मानता हूं बड़ा चुनाव है, पर पांच राज्यों में इस समय देश में चुनाव होने वाले 2022 में, और 2022 आने में महज 9 दिन बाकी हैं, 10 दिन बाकी हैं। पर इन 10 दिन बाकी के बाद स्थिति दिन पर दिन बढ़नी ही है, कम नहीं होनी है। जिस तरह से विदेशों में आंकड़े आ रहे हैं, वहां पर आंकड़े कम नहीं हो रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं और 7 गुना 9 गुना ज़्यादा तेजी से। तो यहाँ पर बड़ा प्रश्न है कि जिस तरह से आंकड़े बढ़ रहे हैं, अगर उन आंकड़ों पर हम गौर करेंगे तो हम बहुत जल्दी इस महामारी की जद में आएंगे। पर अभी भी हमारे पास समय है। समय ये है कि हम अपने आप को बचाएं, अपने लोगों को बचाएं, अपने परिवार को बचाएं। और तमाम सरकार अगर गाइडलाइन नहीं बना रही है, और सरकार गाइडलाइन को फॉलो नहीं करा रही है, अनुपालन नहीं करा रही है, पालन नहीं करा रही है, अगर सरकार नहीं चेत रही है तो आपको चेतना होगा। आपको अपने लोगों के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने समुदाय के लिए आपको चेतना होगा और आपको खुद ऐसे फैसले लेने होंगे जिससे कि ये बीमारी को फैलने से रोका जाए। क्योंकि हम पिछली बीमारी महामारी में सबक ले चुके हैं किस तरह से हालात चिंताजनक हुए थे।
अगर हम उस उन हालातों के चिंताजनक होने से ही सबक नहीं ले लेंगे तो हमारे मानव जीवन होना ही अपने आप में सबसे बड़ा प्रश्न होगा। क्योंकि गलती एक बार होती है, अगर गलती बार बार हो तो गलती नहीं, वो आदत कहलाती है। और अगर हम अपनी गलती को अपनी आदत बना लेंगे तो इस तरह की महामारियों का हम हमेशा सामना करते रहेंगे, क्योंकि हम इतिहास से सबक नहीं लेते, हम रोकथाम नहीं करते, हम उन गाइडलाइंस का पालन नहीं करते जो हमारे लिए बनाई गई है, जो हमारी सुरक्षा के लिए, हमारे जीवन को बचाने के लिए बनाई गई हैं। हम केवल केवल सरकार पर एक, एक ठीकरा फोड़ देते हैं कि सरकार ने कुछ नहीं किया। सरकार के पास सीमित साधन हैं, सीमित व्यवस्थाएं हैं। सरकार आपको बचाने के लिए जद्दोजहद करती है, पर सबसे बड़ी बात है इस जद्दोजहद के बीच आप, सबसे बड़ी बात है इस जद्दोजहद के बीच आपको भी वो तत्परता दिखानी होगी कि किस तरह से हमको सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलना है। अगर सरकार ने गाइडलाइंस बनाई है तो उसका पालन किस तरह हो, दंडात्मक तरीके से हो, वो हमको समझना है, वो हमको आम जनता के बीच बताना है। वो जिम्मेदारी उस, उस तमाम उन संगठनों की है, राजनीति के लोगों की है, जनप्रतिनिधियों की है, ये सबकी जिम्मेदारी है कि वो आम जनता के बीच जाएं और जनता को अलग अलग माध्यम से दूरी बनाते हुए समझाएं कि हमको इतिहास नहीं दोहराना है, हमको इस जो नए वेरिएंट है ओमिक्रॉन, इससे बचना है। इससे बचने के लिए सबसे पहले हमें अपने आप को भीड़ में जाने से बचाना होगा, मास्क लगाना होगा। ये जिम्मेदारी महज सरकार की नहीं, ये जिम्मेदारी देश के हर उस नागरिक की है जो जिसके प्रति देश की जवाबदेही है और जिसकी जवाबदेही देश के प्रति है। क्योंकि अगर हम बोलते हैं हम भारतीय हैं, अगर हम बोलते हैं हम हिंदुस्तानी हैं, अगर हम बोलते हैं हम देश के नागरिक हैं, तो आपका ये अधिकार भी है कि आपको लोगों को बचाना है। अगर कहीं चूक हो रही है तो उसको आपको ही उनको याद दिलाना है। अगर कहीं गलतियां हो रही हैं तो आपको ही बताना है कि नहीं, ये हमको नहीं करना है, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि दूसरी महामारी का इतिहास हमारे देश में दोहराया जाए और हमारे अपने फिर से हमसे दूर हो जाएं। हम उन अपनों को खो दें जो हमारे बहुत अपने थे, जो हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़ा स्थान रखते थे। ये हमको सोचना होगा। तो अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं देश की सरकार, राज्य सरकारों से यही उम्मीद करूंगा कि चुनाव का समय चल रहा है, मैं मानता हूं चुनाव भी जरूरी है, अपना बहुमत जुटाना जरूरी है, जनता को अपने पाले में करना जरूरी है, समर्थन लेना भी जरूरी है, पर कहीं ना कहीं जनता भी तो अपनी है। अगर जनता अपनी है तो जनता को बचाना भी आपकी ही जिम्मेदारी है, क्योंकि आप देश के नेता हैं, राजनेता हैं, जनप्रतिनिधि हैं और जनता आपकी है। इसलिए तमाम ऐसी बातें सोचनी होगी कि जो काम अगर जनसभा करके ना हो, बड़ी भीड़ ना जुटाई जाए, रैलियों में सीमित लोग रखे जाएं, इस तरह का जमावड़ा ना हो कि अगर वहाँ पर एक संक्रमित हो और संक्रमण लोगों में फैलता चला जाए और हम फिर इस महामारी की विभीषिका में शामिल हो जाएं और फिर हमको अपने लोगों को खोना पड़े। और साथ ही साथ इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं अपनी जनता से भी कहना चाहूँगा कि आप लोग भी सरकार के सहारे ना रहें। सरकार जो गाइडलाइंस बनाती है, जो संसाधन देती है, जो चीज़ें बनाती है, वो अपनी जगह कर रही है, स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर कर रही है, प्लांट लगा रही है, पर कहीं ना कहीं जनता की भी जिम्मेदारी है, जनता जनार्दन की भी जिम्मेदारी है कि अपने आप को इस बीमारी की जद में आने से बचाएं और अपने आप को सबसे पहले एक स्वस्थ और सुरक्षित नागरिक होने के कवायद में काम करें, एक स्वच्छ और स्वस्थ नागरिक बनाएं और सैनिटाइजर का उपयोग करें, मास्क लगाएं और इस बीमारी में अपने आप को किस तरह बचाना है ये आप स्वयं जानते हैं, क्योंकि गाइडलाइंस चाहे रेडियो हो, चाहे इश्तेहार हो, चाहे अखबार हो, तमाम तरह से हमको मालूम पड़ती रहती है कि हमको किस तरह इस बीमारी से बचना है और लोगों को बचाना है। तो जिस तरह हम खुद बचेंगे तब अपने परिवार को बचा पाएंगे और अपने परिवार को सुरक्षित रख सकेंगे इस बीमारी से। तो दोस्तों आज के मुद्दे पर इतना ही, अगले बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।